काराकाट से निर्दलीय चुनाव लड़ने के अपने फैसले के बाद जब पवन सिंह अपनी महंगी गाड़ी दो दो करोड़ की महंगी गाड़ी लैंड रोवर से बाहर निकल करके सड़कों पर रोड शो के लिए उतरते हैं तो लोगों का हुजूम उनको देखने के लिए उमड़ पड़ रहा है। लोग उनके साथ सेल्फी लेने के लिए, उनसे हाथ मिलाने के लिए, न जाने क्या-क्या करने के लिए तैयार हो जा रहे हैं। और कुछ ऐसा ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा है, जिसे लोग शेयर कर रहे हैं, लोग चुटकी ले रहे हैं और खूब देखा जा रहा है। इस वीडियो में पवन सिंह अपने रोड शो के दौरान जब सनरूफ से बाहर निकल के लोगों, लोगों का अभिवादन कर रहे थे, तब एक फैन उनकी सेल्फी लेने के लिए उनकी गाड़ी पर चढ़ जाता है। गाड़ी पर चढ़ने के बाद वो फैन सेल्फी लेने में तो सफल हो जाता है, लेकिन जब पवन सिंह के साथियों के द्वारा उसे गाड़ी से हटाया जाता है और हटने का इशारा किया जाता है, तब वो उतरते समय गाड़ी के कांच पर बैठ जाता है और गाड़ी के कांच पर बैठते ही दो करोड़ की गाड़ी का कांच जो है, आगे वाला विंडशील्ड टूट जाता है, चकनाचूर हो जाता है। और इसको देखने के बाद पवन सिंह पहले तो अपने माथ पे हाथ रखते हैं और उसके बाद मुस्काते हैं। ये मुस्कान जो है एक बेबसी भरा मुस्कान रहता है। इसको देख करके कोई भी समझ सकता है कि जब चुनावी मैदान में आप खड़े होते हैं तो आपको लाखों का नुकसान हो जाने के बाद भी किसी को कुछ बोलना नहीं होता है, अपने गुस्से पे काबू करना होता है। पवन सिंह काराकाट लोकसभा क्षेत्र से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पे उतर रहे हैं, जहां से एनडीए गठबंधन की तरफ से Upendra Kushwaha मैदान में है और इंडिया गठबंधन के द्वारा सीपीआई के खाते में सीट गई है, जहां से राजा राम सिंह जो है चुनावी मैदान में उतर रहे हैं। राजा राम सिंह और Upendra Kushwaha दोनों एक ही जाति से आते हैं। और अगर काराकाट लोकसभा क्षेत्र की हम बात करें जातिगत समीकरण की, तो वहां पे स्वर्ण वोटरों की संख्या लगभग तीन लाख है। ढाई लाख के आसपास कुशवाहा कुर्मी वोटरों की संख्या है। कुशवाहा कुर्मी वोटरों की संख्या इसलिए हम आपको बता रहे हैं क्योंकि उस वोट को लेकर के ये चर्चा की जाती है कि ये Upendra Kushwaha का वोट होता है, उनको मिलने वाले वोट हैं। लेकिन तीन लाख स्वर्ण वोटर जो है, इसमें राजपूतों की संख्या बहुत अधिक है। पवन सिंह भी राजपूत जाति के हैं और इस कारण से लग रहा है कि काराकाट लोकसभा क्षेत्र में पवन सिंह इस बार भारी पड़ेंगे। आपको बता दें कि 2008 के बाद से, जब से परिसीमन के बाद काराकाट लोकसभा क्षेत्र अस्तित्व में आया है, तब से वहां पे महागठबंधन कुछ कमाल नहीं कर पाई है और तब से एनडीए ही तीन बार अभी तक जीत चुकी है। और इस बार 2024 के Loksabha चुनाव के समय पवन सिंह ने अपना पलड़ा भारी कर रखा है, जिस कारण ये अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार एनडीए के खाते से ये सीट जो है निकल जाएगी और पवन सिंह के हाथ में चली जाएगी। अब पवन सिंह का फैन बहुत, फैन बेस बहुत तगड़ा है। पवन सिंह जब क्षेत्र में भ्रमण के लिए निकल रहे हैं तो लोग उनके साथ सेल्फी खिंचवाने के लिए, उनके साथ फोटो लेने के लिए और उनको देखने के लिए लाखों की संख्या में इकट्ठे हो जा रहे हैं।
लोगों का भीड़ इतना ज्यादा हो जा रहा है कि पवन सिंह को कई बार आकर के बोलना पड़ता है कि भैया हमको मिल लेने दीजिए, हमको बात कर लेने दीजिए। लगातार पवन सिंह काराकाट लोकसभा क्षेत्र में घूम रहे हैं, रोड शो कर रहे हैं और चुनाव प्रचार कर रहे हैं। सोशल मीडिया के माध्यम से भी लगातार पवन सिंह जो है काराकाट को लेकर के चर्चा करते नजर आ रहे हैं। कल भी रोड शो खत्म करने के बाद जब वो वापस लौट रहे थे तो लाइव आए थे और अपने लाइव में इस बात का जिक्र करते हैं कि कैसे काराकाट के लोग जो हैं उनका समर्थन कर रहे हैं, कैसे उन, उनका स्वागत कर रहे हैं और कैसे लोग उनको जिताने के लिए बोल रहे हैं। बाकी पवन सिंह एक मार्मिक बात भी उसमें शेयर करते हैं, कहते हैं कि आज जब हम काराकाट क्षेत्र, लोकसभा क्षेत्र में घूम रहे थे तो एक चाचा हमारे पास आए, हमने जब उनके पैरों को छू करके आशीर्वाद लिया तो चाचा 101 रुपया निकाल करके हमारे हाथ में दे दिए और ये बोले कि ल हमार आशीर्वाद बा। पवन सिंह आगे बोलते हैं कि हमने चाचा से कहा कि हम इस 101 रुपया का प्रसाद खरीदेंगे और प्रसाद खरीद के भगवान को चढ़ाएंगे। पवन सिंह ये शेयर करते हैं और बताते हैं कि कैसे लोग जो हैं उनसे मिलकर के भावुक हो जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी पवन सिंह के सपोर्ट में लोगों का पोस्ट खूब आ रहा है, उनके प्रशंसकों का पोस्ट खूब आ रहा है। कुछ लोग ये भी लिख रहे हैं जो बाहर रह करके काम करने और कमाने वाले लोग हैं कि हम घर नहीं हैं, आप घर पहुंच रहे हैं, सुनकर के बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप एक बार सांसद बन जाइए तो हम चुनाव के बाद आपसे मिलेंगे। जब सोशल मीडिया पे फैंस ये सब लिख रहे हैं तब Upendra Kushwaha के लिए एक बेचैनी बढ़ जा रहा है। बाकी इस चीज को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, पवन सिंह को लेकर के आप क्या सोचते हैं, काराकाट लोकसभा क्षेत्र को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। मेरा नाम वेद प्रकाश है, बहुत बहुत धन्यवाद।